अस्सलाम वालेकुम dear student, exercise chapter number two first year mathematics जो न्यू बुक है ये इस वक्त चैलेंज बनी हुई है मैथमेटिक्स के टीचर्स के लिए भी और स्पेशली स्टूडेंट के लिए भी। और लेक्चर स्टूडेंट लेते हैं लेकिन आ, इतने सारे लेक्चर्स हैं कि आपको उनके रिवीजन के लिए दोबारा लेक्चर्स की ज़रूरत है। तो हमारे ये यूट्यूब लेक्चर्स अवेलेबल हैं, आप जब चाहें अपने लेक्चर्स को रिवाइज़ कर सकते हैं। हमने आपको exercise 2.4 जो मुकम्मल तौर पर डिटर्मिनेंट और उसकी प्रॉपर्टीज़ पर बेस करता है, डिटर्मिनेंट को ओपन किस तरह करते हैं, सिक्स प्रॉपर्टीज़ हैं, उससे मुतालिक बात बताई। आज हम एक नई बात बताएं, प्रॉपर्टी नंबर सेवन। ये एक डिटर्मिनेंट है, किसी डिटर्मिनेंट को स्प्लिट कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं दो डिटर्मिनेंट में। ज़रूरी है उस डिटर्मिनेंट में एक कॉलम या कोई एक रॉ ऐड हो रही हो, एक कॉलम या एक रॉ में जो है वो आपके पास इस तरह की एडिशन मिल रही हो, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, इसमें पहला कॉलम बनाएंगे इस A square B square C square का, फिर एक और डिटर्मिनेंट बनाएंगे और दूसरा कॉलम बनाएंगे बी सी। बेसिकली हम इस लास्ट कॉलम को स्प्लिट कर रहे हैं। इस लास्ट कॉलम में दो एडिशन हैं, तो ये वन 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 रहा, ए बी सी, ये स्प्लिट होगा, एक टुकड़ा मिलेगा हमें इसका A square B square C square का, प्लस दूसरा पीस हमें मिल जाएगा इसका, ये वन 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 रहा, ए बी सी आ गया और उसका सेकंड पीस यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे, बी सी सी ए और ए बी। इस अमल को स्प्लिटिंग द डिटर्मिनेंट कहते हैं। और समझें, ये हमारे पास एक डिटर्मिनेंट है, दो कॉलम तो बहुत ही पुरसुकून है, लास्ट वाला कॉलम जो है वो एडिशन शो कर रहा है, तो इस एडिशन की वजह से इसको हम दो हिस्से बना सकते हैं, दो ग्रुप बन जाएंगे, एक ग्रुप वन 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 का बन जाएगा, दूसरा group A cube B cube C cube का। तो हम इस पार्टी को दो पार्टी में कन्वर्ट कर दें, प्लस है तो प्लस लिख दें, बीच में माइनस है तो माइनस लिख दें। अब पहला ग्रुप जो है वन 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 आ जाएगा, दूसरी पार्टी हो जाएगी ए क्यूब बी क्यूब और ये सी क्यूब, और यहाँ क्या रहेगा ए बी सी बेटा ये A square B square C square, ये ए बी सी रहा, बी स्क्वायर और सी स्क्वायर। अब इस बिहाफ पर हमें क्वेश्चन करते हैं, प्रूफ करना है डिटर्मिनेंट की वैल्यू आपको गिवन है ये, और ये ज़ीरो के बराबर है। इसको इस्तेमाल करते हुए आपने बताना है कि इसका जवाब ये होगा। तो गिवन डैट ये डिटर्मिनेंट आपको गिवन है, ये डिटर्मिनेंट आपके पास मौजूद है A B C, A square B square C square, one plus A cube, one plus B cube, one plus C cube. अब कुछ कॉमन तो नज़र नहीं आ रहा, लास्ट कॉलम में दो टर्म लिखी हुई हैं, ऐड हो रही हैं, तो इसको लास्ट कॉलम में फूट डाल दी जाए तो दो ग्रुप बन जाएंगे। एक ग्रुप बनेगा बोले वन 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 का, एक ग्रुप बनेगा, तो इसको स्प्लिटिंग करेंगे हम। स्प्लिटिंग माने तो ब्रेक कर देना, स्प्लिटिंग द डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट को हम स्प्लिट कर देते हैं, तो ये डेल्टा आ जाएगा बेटा, ये दो डिटर्मिनेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। पहले बताइए, ये पहला कॉलम तो ए बी सी रहा, A square B square C square, last वाला कॉलम टूटेगा, एक हिस्सा वन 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 यहाँ पढ़ा जाएगा, दूसरा हिस्सा A A square A cube, B B A B C B square C square, और बेटा ये बी क्यूब और सी क्यूब आ गया। अच्छा, अब बट कंडीशन गिवन है, ये डेल्टा किसके बराबर है, ज़ीरो के बराबर, डेल्टा की वैल्यू ज़ीरो के बराबर, तो बच्चों डेल्टा की जगह ज़ीरो रिप्लेस कर देंगे। ये हमारे पास ए बी सी रहा, A square B square C square one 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 आ गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ देखें, इसमें कुछ काम करते हैं, कॉमन ले लिया जाएगा, फर्स्ट रॉ से ए कॉमन ले लेंगे, टेकिंग कॉमन, कॉमन ले लिया जाए, क्या कॉमन ले लें, ए कॉमन ले लें, टेकिंग कॉमन ए कहाँ, फ्रॉम रॉ नंबर वन, और फिर taking common B from row number two, फिर क्या करें, taking common C from row number three. Common लेंगे तो कॉमन लेने के बाद ये ए बी सी तो बाहर आ जाएगा, ए बाहर आ गया, पहली रॉ से ए बाहर आया तो क्या बचा, वन, ए और ए स्क्वायर आ गया। सेकंड रॉ से बी कॉमन आया, वन, बी और ये बी स्क्वायर आ गया। थर्ड रॉ से कॉमन क्या आया, सी, तो सी, सॉरी क्या बचेगा वन, सी कॉमन आ गया तो यहाँ क्या लिख देंगे हम, सी स्क्वायर लिख देंगे। बोले जनाब सही है बात ये। अब ये ज़ीरो रहा हमारे पास, इस डिटर्मिनेंट में कुछ काम नहीं करें, ए बी सी रहेगा, A square B square C square one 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 plus of A B C. अच्छा मैं चाहता हूँ वन वन वन, ये दोनों डिटर्मिनेंट एक जैसे हैं, लेकिन वन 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 लास्ट कॉलम में है, इसको लास्ट कॉलम में इंटरचेंज कर दें। इस पहले कॉलम को उठाकर आखिरी वाले कॉलम के साथ इंटरचेंज करा दें, इंटरचेंज, सही, interchange column number one and column number three. Interchange करने पर साइन चेंज हो जाएगा, ये ए बी सी रहेगा और ये वाला कॉलम यहाँ शिफ्ट हो जाएगा वन वन वन, ये A square B square C square यहाँ आ गया, ए बी सी आ गया। क्या अब दो कॉलम डिटर्मिनेंट सेम आ गए? नहीं। क्या हो रहा है बताइए? ये जो वन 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 सही है, लेकिन A B C first column में, A B C first column में है। अगेन हम क्या करें, इसमें इंटरचेंज कर दें। किसको इंटरचेंज कर दें? Column number two and column number three, column number two three को चेंज कर दें in second determinant, second determinant में, in second determinant, second determinant में, ठीक है बेटा। अब देखें ये ज़ीरो आ गया, ये डिटर्मिनेंट हमारे पास आ गया A B C, A square B square C square one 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 आ गया, साइन चेंज हो गई, ए बी सी पढ़ा जाएगा, ये इधर शिफ्ट हो जाएगा ए बी सी। अब क्या ऑब्जर्वेशन है आपकी? अब ये दोनों डिटर्मिनेंट आइडेंटिकल आ गए, ये दोनों डिटर्मिनेंट एक जैसे आ गए, इन दोनों में से क्या करें हम, कॉमन ले लेते हैं। क्या कॉमन आ जाएगा हमारे पास? इन दोनों में से A square B square C square common आ जाएगा, तो हम कॉमन उठा लेते हैं। तो ये ज़ीरो रहा, कॉमन हमने ले लिया, कॉमन हमारे पास A B C, A square B square C square one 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 आ गया। अब बेटा यहाँ पर हमारे पास ए बी सी रहा और ये, अच्छा मैंने इसको दोबारा लिख लिया, सही, ये रहा ए बी और C, A square B square C square one one one, बस एंडिंग पर है। अब ये डिटर्मिनेंट, ये डिटर्मिनेंट दोनों सेम है, कॉमन ले लिया जाए, टेकिंग कॉमन, कॉमन ले लेंगे तो ये तो ज़ीरो रहेगा, डिटर्मिनेंट हमारा कॉमन आ गया, ए बी सी रहा, A square B square C square one one one, ये हमने कॉमन ले लिया। जब कॉमन लेंगे, यहाँ इन दो कॉमन लेंगे, ये चला गया, इसकी जगह क्या बचेगा वन, ये कॉमन ले लिया गया, इसकी जगह क्या बचेगा ए बी सी, सही। ये पूरा determinant, determinant represent a number, here ये ज़ीरो आ जाएगा, डिटर्मिनेंट यहाँ डिवाइड हो जाएगा वन प्लस ए बी सी, ये A B C A square B square C square one one one. हम जानते हैं here determinant represent a number, determinant क्या होता है, रिप्रेजेंट करता है एक नंबर को। तो ज़ीरो किसी नंबर से डिवाइड हो, फ़र्ज़ करें फाइव से डिवाइड हो, ज़ीरो सिक्स से डिवाइड हो, ज़ीरो टेन से डिवाइड हो, ज़ीरो ए से डिवाइड हो, जवाब क्या आता है zero one plus A B C. ये बात प्रूव हो गई, ठीक है। तो इस तरह से हमारी ये एक्सरसाइज अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गई। इसमें आज लास्ट वाले, आज के इस लास्ट लेक्चर में थोड़ा सा काम हमने कराया आपको, और काम कुछ इस तरह से था कि डिटर्मिनेंट को अगर लास्ट एक कॉलम, लास्ट कॉलम या फर्स्ट कॉलम या सेकंड कॉलम ऐड हो रहा हो तो हम उसके जो है स्प्लिट कर देंगे, एक A square B square C square इसके साथ। इस तरह यहाँ हमने क्वेश्चन लिया, इसको लास्ट कॉलम के बिहाफ पर ब्रेक कर लिया। ब्रेक करने के बाद पहले कॉलम को कुछ नहीं किया, यहाँ से A common B common C common आ गया। फिर हमने जो है वो दोनों डिटर्मिनेंट को एक जैसा करने की कोशिश की, कॉलम वाइज इंटरचेंज किया, माइनस आ गई। फिर कॉलम वाइज इंटरचेंज किया, पॉजिटिव आ गया। और पॉजिटिव आने के बाद बच्चों हमने क्या किया है, इन दोनों में कॉमन ले लिया, कॉमन लिया तो वन प्लस कॉमन आ गया ए बी सी, ये डिवाइड में शिफ्ट हो गया, ज़ीरो अपॉन समथिंग ज़ीरो के बराबर, ये बात प्रूव हो गई। और इस तरह से हमारे पास end of end exercise 2.4। तो ये एक इम्पॉर्टेंट एक्सरसाइज थी, इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। और इसको, इसके लिए इसके हमने जो है PDF भी आपको इंशाल्लाह लिंक में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप नोट्स कॉपी कर सकते हैं, लेक्चर्स को रिवाइज़ कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है हमारे इस चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट के पास लेक्चर पहुँचें और वो बच्चे बासानी तौर पर जो पेपर अटेम्प्ट कर सकें, रिवाइज़ कर सकें और मैथ्स में अच्छे नंबर ला सकें। अपना ख्याल रखें। Thank you.